हेलो फ्रेंड्स, आप सबका कक्षा नौ भूगोल विषय के अध्याय दो, bharat ka bhautik swaroop के अभ्यास प्रश्न उत्तर की इस क्लास में हार्दिक स्वागत है। हमने आपके नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार अध्याय एक के समस्त अभ्यास प्रश्नों को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। उसके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उस क्लास को आराम से देख सकते हैं। आज की इस क्लास में आपके अध्याय दो के अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करना सीखेंगे। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं इन टेक्स्ट क्वेश्चन आंसर्स की, यानी जो पाठ के भीतर कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न दिए गए हैं उन प्रश्नों की। देखें, पहला प्रश्न है, महान हिमालय में पाई जाने वाली हिमानियों तथा दर्रों के नाम ज्ञात कीजिए। महान हिमालय में पाई जाने वाली हिमानियों और दर्रों के आपको क्या बताने हैं, नाम बताने हैं। तो देखें, महान हिमालय में पाई जाने वाली हिमानियां कौन कौन सी है। हिमानियां मतलब बर्फ की छोटी छोटी नदियां, जिसमें सियाचिन, बल्टारो, बियाफो, हिस्पार, गंगोत्री और चतुरंगी, ये महान हिमालय में पाई जाने वाली कुछ प्रमुख हिमानियां हैं। अब बात करें प्रमुख दर्रों की जो महान हिमालय के अंदर मौजूद है, तो उनके नाम है नाथुला दर्रा, चिपकिला दर्रा, काराकोरम दर्रा, असिल दर्रा, जोजिला दर्रा और मानानीति दर्रा। ये आपके महान हिमालय में पाए जाने वाले प्रमुख दर्रों के नाम हैं। आगे बढ़े, प्रश्न संख्या दो, भारत के उन राज्यों के नाम लिखिए जहां पर ऊंचे शिखर स्थित है। और ये प्रश्न आपके पाठ्य पुस्तक की प्रश्न संख्या आठ पर दी गई तालिका के अनुसार है। भारत के उन राज्यों के नाम लिखने हैं जहां पर ऊंचे शिखर स्थित है। तो सबसे ऊंचा शिखर भारत का है वो है कंचनजुंगा या कंचनजंगा केटू, जो कि सिक्किम में है। फिर नंगा पर्वत ये जम्मू और कश्मीर में है। फिर नंदा देवी ये उत्तराखंड में है। फिर कामेट ये उत्तराखंड में है। फिर नामचा बरुआ ये आपके अरुणाचल प्रदेश के अंदर मौजूद है। तो ये भारत के कुछ प्रमुख ऊंचे शिखर है जो काफी महत्वपूर्ण है, जिसमें से इनसे संबंधित प्रश्न कब कई बार परीक्षा में पूछा गया है। कंचनजंगा कहाँ पर है? सिक्किम में है। नंगा पर्वत जम्मू कश्मीर में है और नंदा देवी कहाँ पर है? आपका उत्तराखंड के अंदर ऊंचा शिखर स्थित है। आगे बढ़े, तीसरा, एटलस से मसूरी, नैनीताल और रानीखेत की स्थिति देखें और उन राज्यों के नाम लिखो जहां पर यह स्थित है। तो मसूरी, नैनीताल और आपका रानीखेत, ये तीनों ही उत्तराखंड के अंदर पर्यटनीय स्थल है। क्या है? घूमने लायक बहुत ही सुंदर प्राकृतिक स्थान है और ये कहां पर है? उत्तराखंड में। आगे बढ़े, आगे बात कर रहे हैं आपके टेक्स्ट बुक के यानी पाठ के पीछे दिए गए अभ्यास के महत्वपूर्ण प्रश्नों की। देखिए, पहला प्रश्न है, एक स्थलीय भाग जो तीन ओर समुद्र से घिरा हो, एक स्थलीय भाग जो तीनों ओर से समुद्र से घिरा हो उसे क्या कहते हैं? तो बच्चों उसे कहते हैं प्रायद्वीप। क्या कहते हैं? प्रायद्वीप कहते हैं।
दूसरा है, भारत के पूर्वी भाग में म्यांमार की सीमा का निर्धारण करने वाले पर्वतों का संयुक्त नाम क्या है? भारत के पूर्वी भाग में म्यांमार की सीमा का निर्धारण करने वाले पर्वतों का संयुक्त नाम। तो देखो यहाँ पर कौन से भाग में है? पूर्वी भाग में। तो उनका नाम भी क्या है? उनका नाम है पूर्वांचल। क्या है? पूर्वांचल के पर्वत। आगे, गोवा के दक्षिण में स्थित पश्चिमी तटीय पट्टी। गोवा के दक्षिण भाग में स्थित पश्चिमी तटीय पट्टी किस नाम से जाना जाती है? तो उसे जाना जाता है कोंकण तट के नाम से। किसे जाना जाता है? कोंकण तट के नाम से जाना जाता है। फिर पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो वो कौन सा है? वो है आपका महेंद्र गिरी। पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर है आपका महेंद्र गिरी। प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित प्रश्नों के संक्षेप में उत्तर दीजिए। पहला है, भाबर क्या है? तो नदियाँ पर्वतों से नीचे उतरते समय शिवालिक की ढाल पर 8 से 16 किलोमीटर की चौड़ी पट्टी में गुटिका का क्या करती है? निक्षेपण करती है। इसे कहा जाता है भाबर। नदियाँ पर्वतों से नीचे उतरते समय शिवालिक की ढाल पर 8 से 16 किलोमीटर की चौड़ी पट्टी में गुटिका का क्या करती है? निक्षेपण, यानी मिट्टी का वहाँ पर क्या करती है? जमाव करती है। उसे कहा जाता है भाबर। क्या कहा जाता है? भाबर। दूसरा है, हिमालय के तीन प्रमुख विभागों के नाम उत्तर से दक्षिण के क्रम में बताओ। तो हिमालय के तीन प्रमुख भाग हैं उत्तर से दक्षिण के क्रम में। पहला है महान या आंतरिक हिमालय, या जिसे हिमाद्री भी कहते हैं। दूसरा है निम्न हिमालय अथवा हिमाचल के नाम से जाना जाता है। तीसरा है बाहरी हिमालय, या जिसे शिवालिक श्रेणी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये हिमालय के तीन प्रमुख भाग हैं उत्तर से दक्षिण के क्रम में। तीसरा है अरावली और विंध्याचल की पहाड़ियों में कौन सा पठार स्थित है? तो अरावली और विंध्याचल की पहाड़ियों में आपका मालवा का पठार स्थित है। किसका पठार? मालवा का। चौथा, भारत के उन द्वीपों के नाम बताओ जो प्रवाल भित्ति के बने हैं। भारत के उन द्वीपों के नाम बताने हैं जो प्रवाल भित्ति यानी एक प्रकार का जो शैवाल का भाग होता है उससे मिलकर बने हैं। तो वो है लक्षद्वीप समूह, जिसके अंदर लकाद्वीप, मिनिकाय और एमिन द्वीप। लक्षद्वीप समूह के अंदर ये जो तीन मुख्य द्वीप है, लकाद्वीप, मिनिकाय और एमिन द्वीप, ये किसके बने हैं? ये प्रवाल भित्ति के बने हुए हैं। तीसरा, निम्नलिखित में अंतर स्पष्ट करो, बांगर और खादर, पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट। पहले बात करते हैं बांगर और खादर की। तो देखो बांगर क्या है और खादर क्या है। तो उत्तरी मैदान के पुरातन जलोढ़ को, जो पुराने जलोढ़ हैं उनको कहते हैं बांगर, और बाढ़ के मैदानों के नवीन और युवा जलोढ़ को क्या कहते हैं? खादर कहते हैं।
बांगर ये नदियों के बाढ़ वाले मैदान के ऊपर स्थित है, जहाँ बाढ़ का पानी प्रत्येक वर्ष नहीं पहुँच पाता है। जबकि खादर इन क्षेत्रों में बाढ़ के समय नदी का पानी संपूर्ण क्षेत्र में फैल जाता है और वहाँ पर नई जलोढ़ परत क्या हो जाती है, जमा हो जाती है। बांगर इनका प्रतिवर्ष पुनर्निर्माण नहीं होता, जबकि खादर का प्रत्येक वर्ष क्या होता है, पुनर्निर्माण होता है। बांगर कम उपजाऊ है, जबकि खादर बहुत अधिक उपजाऊ है, क्योंकि प्रतिवर्ष यहाँ पर नई जलोढ़ मृदा का क्या होता है, जमा होता है। तो ये दोनों के अंदर अंतर हो गया। फिर पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट में आपको अंतर बताना है। तो देखिए, एक भाग में हमने लिखा है पूर्वी घाट और दूसरे भाग में लिखा है पश्चिमी घाट। पहला अंतर है कि ये जो पूर्वी घाट है ये भारत के पूर्वी तट पर स्थित है, जबकि पश्चिमी घाट ये भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है। पूर्वी घाटों की जो औसत ऊंचाई है वो लगभग 600 मीटर है, जबकि पश्चिमी घाट पूर्वी घाट की अपेक्षा ऊँचे हैं और इनकी औसत ऊंचाई 900 से लेकर 1600 मीटर के बीच में है। फिर पूर्वी घाट बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों द्वारा खंडित, अनियमित और कटा-फटा है। पूर्वी घाट बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों के द्वारा खंडित है, अनियमित है और कटा-फटा है। वही पश्चिमी पश्चिमी तट के समानांतर चलते हुए पश्चिमी घाट बेहद ही समानता दर्शाता है। ये निरंतरता लिए हुए हैं और इन्हें दर्रों से होकर ही पार किया जा सकता है। फिर पूर्वी घाट महेंद्रगिरी पूर्वी घाट का सबसे सर्वोच्च पर्वत शिखर है। वही पश्चिमी घाट के सबसे ऊँचे शिखरों में अनाईमुडी और डोडा बेटा और डोडा बेटा शामिल है, है ना। ये महेंद्रगिरी कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछा गया है, जिसकी ऊंचाई कितनी है, 1500 मीटर। फिर पूर्वी घाट में वर्षा बहुत कम होती है, जबकि वर्षा वाहक आर्द्र पवनों को रोककर पश्चिमी घाट पर्वतीय वर्षा कराने में क्या है, बहुत ज्यादा सहायक है। पश्चिमी घाटों पर पूर्वी घाटों की तुलना में बहुत अधिक वर्षा देखने को मिलती है। ये दोनों के अंदर अंतर हो गया। चौथा, भारत के प्रमुख भू आकृतिक विभाग कौन से हैं? हिमालय क्षेत्र और प्रायद्वीपीय पठार के उच्चावच लक्षणों में क्या अंतर है? पहले आपको भारत के प्रमुख भू आकृतिक भागों के नाम लिखने हैं, तो वो कुल कितने हैं, छह हैं। पहला है हिमालय पर्वत श्रृंखला, दूसरा भाग है उत्तरी का मैदान, उत्तर का मैदान, तीसरा है प्रायद्वीपीय पठार, चौथा भारतीय मरुस्थल, पांचवा तटीय मैदान और छठा जो भाग है वो है आपका द्वीप समूह। ये कुल छह जो भारत के क्या हैं, भू आकृतिक विभाग है, इन्हें भारत की भौगोलिक संरचना को इन छह भागों के अंदर बांटा गया है। सबसे पहले हिमालय पर्वत श्रृंखला सबसे उत्तर में, उससे नीचे उत्तर का मैदान, फिर प्रायद्वीपीय पठारी भाग, फिर भारतीय मरुस्थल जो थार का मरुस्थल है, फिर तटीय मैदान और फिर आपके द्वीप समूह, लक्षद्वीप समूह और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। अब हमें हिमालय क्षेत्र और प्रायद्वीपीय पठार के लक्षणों में क्या बताना है, अंतर बताना है। तो हिमालय को उत्तर से दक्षिण की ओर तीन भागों में बांटा गया है, महान हिमालय, फिर निम्न हिमालय या हिमाचल और तीसरा है शिवालिक या बाह्य हिमालय। प्रायद्वीपीय पठार के दो मुख्य भाग है, एक मध्य उच्च भूमि और दूसरा दक्कन का पठार।
हिमालय में ऊँचे शिखर हैं, गहरी घाटियाँ हैं और तेज बहने वाली क्या है, नदियाँ हैं। वही प्रायद्वीपीय भाग जो है उसके पठारी भाग में चौड़ी और छिचली घाटियाँ और गोलाकार पहाड़ियाँ शामिल हैं। हिमालय क्षेत्र अवसादी शैलों से बना है, जबकि प्रायद्वीपीय पठारी वाला भाग क्रिस्टलीय, आग्नेय और रूपांतरित शैलों से बना है। हिमालय ये नवीन वलित पर्वतीय क्षेत्र है, जबकि जो आपका प्रायद्वीपीय पठारी वाला क्षेत्र है वो अति प्राचीन क्या है, भूखंड है। ये दोनों के अंदर क्या हो गया, आपका अंतर हो गया। पांचवा, भारत के उत्तरी मैदान का आपको वर्णन करना है। क्या करना है? भारत के उत्तरी मैदान का वर्णन। तो यह मैदान जलोढ़ मृदा से बना हुआ है। किससे बना हुआ है? जलोढ़ मृदा से, जो कि काफी उपजाऊ होती है। लाखों वर्षों में हिमालय के गिरिपदों पर एक विशाल बेसिन में जलोढ़ का निक्षेप होने से इस उपजाऊ मैदान का क्या हुआ है, निर्माण हुआ है। लाखों वर्षों के अंदर हिमालय का जो गिरिपाद है, यानी हिमालय का जो तलहटी वाला क्षेत्र है, वहां पर एक विशाल बेसिन में जलोढ़ मृदा के जमाव से इस विशाल उपजाऊ मैदान का क्या हुआ है, निर्माण हुआ है। यह मैदान लगभग सात लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। कितने में? सात लाख वर्ग किलोमीटर एरिया में। यह मैदान 2400 किलोमीटर लंबा और 240 से लेकर 320 किलोमीटर लगभग क्या है, चौड़ा है। समुद्र मृदा के आवरण, भरपूर पानी की आपूर्ति और अनुकूल जलवायु ने उत्तरी मैदान को कृषि की दृष्टि से भारत का सबसे अत्यधिक उपजाऊ भाग बना दिया है। इसी कारण यहाँ पर जनसंख्या घनत्व भारत के सभी भौगोलिक विभाजनों की अपेक्षा इस क्षेत्र में क्या है, सबसे अधिक है। यहाँ पर सबसे अधिक जनसंख्या निवास करती है। उत्तरी मैदान के पश्चिमी भाग को पंजाब कहा जाता है। गंगा का मैदान घग्गर और तीस्ता नदियों के बीच में स्थित है। यह उत्तर भारत के विभिन्न राज्य जैसे हरियाणा, दिल्ली, यूपी, बिहार और झारखंड के कुछ भाग और पश्चिम बंगाल के पूर्वी भाग के अंदर क्या हुआ है, फैला हुआ है। तो ये पूरी जानकारी थी आपके भारत के उत्तरी मैदान के बारे में, है ना। आगे बढ़े, निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। मध्य हिमालय, मध्य उच्च भूमि और भारत के द्वीप समूह। सबसे पहले बात करते हैं मध्य हिमालय की। तो इसे हिमाचल अथवा निम्न हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। मध्य हिमालय सर्वाधिक असम है। क्या है? सर्वाधिक असम है, यानी कि लगभग मिलता जुलता है, ज्यादा इसमें विविधता देखने को नहीं मिलती। इन श्रृंखलाओं का निर्माण मुख्यतः अत्यधिक संपीड़ित और परिवर्तित शैलों से हुआ है। इस श्रृंखलाओं का निर्माण बहुत ज्यादा अत्यधिक संपीड़न और परिवर्तित शैलों अथवा चट्टानों से हुआ है। इसकी ऊंचाई सैंतीस सौ मीटर से लेकर पैंतालीस सौ मीटर के बीच में है और औसत चौड़ाई लगभग 50 किलोमीटर है।
मध्य हिमालय की पीर पंजाल श्रृंखला सबसे लंबी है और सबसे महत्वपूर्ण श्रृंखला है। धौलाधर और महाभारत श्रृंखलाएं भी काफी महत्वपूर्ण है। इस श्रृंखला में कश्मीर की घाटी और हिमाचल के कांगड़ा और कुल्लू की घाटियां स्थित है। धर्मशाला, डलहौजी, शिमला, नैनीताल, मसूरी, दार्जिलिंग ये कई पर्वतीय नगर भी इसके निचले भागों में ही स्थित हैं। इस क्षेत्र को पहाड़ी नगरों के लिए भी जाना जाता है। यहाँ पर काफी पहाड़ी क्या है, पर्यटन स्थल है, जिसकी वजह से ये काफी फेमस है। आगे बढ़े, दूसरा है आपका मध्य उच्च भूमि। कौन सा भाग है? मध्य उच्च भूमि। तो नर्मदा नदी के उत्तर में प्रायद्वीपीय पठार का वह भाग जो कि मालवा के पठार के अधिकतर भागों पर फैला हुआ है, मध्य उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है। नर्मदा नदी के उत्तर में प्रायद्वीपीय पठार का वो भाग जो मालवा के पठार के ज्यादातर भागों पर फैला है, वो कहलाता है मध्य उच्च भूमि के नाम से। इस क्षेत्र में बहने वाली नदियां कौन कौन सी है? चंबल, सिंध, बेतवा और केन। ये दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की तरफ बहती है। मध्य उच्च भूमि पश्चिम में कैसी है? चौड़ी है, लेकिन पूर्व में कैसी है? संकीर्ण यानी कि चिकुड़ी हुई है। इस पठार के पूर्वी विस्तार को स्थानीय रूप से बुंदेलखंड का पठार अथवा बघेलखंड के नाम से जाना जाता है। इसके और पूर्व के विस्तार को दामोदर नदी द्वारा अपवाहित छोटा नागपुर पठार दर्शाता है। इसके और पूर्व के विस्तार को जहां पर दामोदर नदी बहती है उसके द्वारा प्रवाहित क्षेत्र को छोटे नागपुर पठार के नाम से भी जाना जाता है। तीसरा भाग है आपके भारत के द्वीप समूह। तो भारत के अंदर मुख्य दो द्वीप समूह है, एक आपका लक्षद्वीप समूह और दूसरा आपका अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। पहला है लक्षद्वीप समूह। यह छोटे छोटे द्वीपों का समूह है जो केरल के मालाबार तट के पास अरब सागर में स्थित है। द्वीपों का यह समूह छोटे प्रवाल द्वीपों से बना हुआ है। यह लगभग बत्तीस वर्ग किलोमीटर के छोटे से क्षेत्र में फैला हुआ है। उन्नीस सौ तिहत्तर में इसका नाम लक्षद्वीप रखा गया। पहले इन द्वीपों को लकाद्वीप, मिनिकाय और एमिन द्वीप के नाम से जाना जाता था। कावारती द्वीप लक्षद्वीप का प्रशासनिक मुख्यालय है। इस द्वीप समूह पर पादप और जंतु के बहुत से प्रकार पाए जाते हैं। पिटली द्वीप जहां मनुष्य का निवास नहीं है, वहां पर एक पक्षी अभ्यारण्य भी मौजूद है। तो ये जानकारी है लक्षद्वीप समूह के बारे में। दूसरा है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। तो ये द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में उत्तर से दक्षिण की तरफ फैला हुआ है। ये द्वीप समूह आकार में बड़े हैं, संख्या में बहुल है और बिखरे हुए हैं। इन द्वीप समूह को दो भागों में बांटा गया है, उत्तर में अंडमान और दक्षिण में आपका निकोबार द्वीप समूह।
इन द्वीप समूहों में पाए जाने वाले पादप और जंतुओं में हमें बहुत अधिक विविधता देखने को मिलती है। ये द्वीप विषुवत वर्त के समीप स्थित है, अतः यहाँ की जलवायु विषुवतीय है और ये घने जंगलों से क्या है, आच्छादित है, ढकी हुई है। ये माना जाता है कि ये द्वीप समूह निमज्जित पर्वत श्रेणियों के क्या है, शिखर है। क्या है, निमज्जित, यानी जो पहले यहाँ पर पर्वत श्रृंखला थी जो धीरे धीरे समुद्र के अंदर डूब गई, उन पर्वत श्रेणियों के क्या है, शिखर है। ठीक, आगे बढ़े, मानचित्र कौशल। भारत के रेखा मानचित्र पर निम्नलिखित को दिखाइए। पर्वत शिखर केटू, कंचनजंगा, नंगा पर्वत और अनाईमुड़ी। फिर पठार, शिलांग का पठार, छोटा नागपुर का पठार, मालवा का पठार और बुंदेलखंड का पठार। और थार का मरुस्थल, पश्चिमी घाट, लक्षद्वीप समूह, गंगा यमुना दोआब और कोरोमंडल तट, इन सभी को आपको दर्शाना है। तो देखो यहाँ पर हमने मैप के अंदर दर्शाया है। सबसे ऊपर है केटू, फिर ये आपका नंगा पर्वत, ये दोनों कहाँ पर है, आपके जम्मू कश्मीर में। कहाँ पर है, जम्मू जम्मू कश्मीर में। फिर थार का मरुस्थल कहाँ पर है, आपके राजस्थान में। फिर यहाँ पर कंचनजंगा कहाँ पर है, सिक्किम में। कहाँ पर है, सिक्किम में। फिर ये शिलांग का पठार है, है ना, जो मेघालय में है। फिर यहाँ पर गंगा यमुना का दोआब है जो यूपी में है। फिर ये मालवा का पठार है, ये कहाँ पर है, एमपी यानी मध्य प्रदेश में है। फिर ये बुंदेलखंड का पठार है, ये झारखंड में है। और ये भी छोटा नागपुर का पठार है, ये भी झारखंड और छत्तीसगढ़ के आसपास है। फिर ये आपका पश्चिमी घाट है, यहाँ पर अरब सागर है, यहाँ पर लक्षद्वीप समूह है, यहाँ पर नीचे हिंद महासागर है, यहाँ पर अनाईमुड़ी है जो केरल में है। फिर यहाँ पर कोरोमंडल तट है, यहाँ पर बंगाल की खाड़ी है और यहाँ पर आपका अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है। तो इस तरह हमने सभी स्थानों को मानचित्र के अंदर बहुत अच्छे से दर्शा दिया है। तो इस प्रकार हमने आपके अध्याय दो भारत आकार व स्थिति के अभ्यास के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको बहुत अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही।